हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Time Speed & Distance की एक शानदार ट्रिक। तो जब भी आपको Time of rest per hour पूछा जाए, रेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन मिले अगर आपको, तो वहां पे इस ट्रिक को आपको अप्लाई करना है। तो चलिए इस ट्रिक को देखते हैं एक क्वेश्चन के माध्यम से। तो क्वेश्चन क्या है हमारा, without stoppage a train travels an average speed of 75 kilometre per hour. मतलब बिना रुके किसी ट्रेन की जो एवरेज स्पीड दी हुई है वह है 75 kilometre per hour. And with stoppage it covers the same distance at an average speed of 60 kilometre per hour. और अगर जब ट्रेन Stoppage लेती है तो इसकी एवरेज स्पीड हो जाती है 60 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Then how many minutes per hour does the train stop. तो हमें बताना है कि हर घंटे में कितने देर तक वो ट्रेन स्टॉप की है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं कि हमारी ट्रिक क्या है और इसे हम कैसे अप्लाई करेंगे। तो हमारी ट्रिक क्या कहती है कि Time of rest per hour, हर घंटे में रेस्ट लिया हुआ समय क्या होगा, डिफरेंस इन एवरेज स्पीड, जो भी एवरेज स्पीड है यानी कि विदाउट Stoppage एवरेज स्पीड और विथ Stoppage एवरेज स्पीड दोनों का डिफरेंस, और अपॉन स्पीड विदाउट Stoppage, और बिना Stoppage के ली हुई स्पीड जो होगी, जो एवरेज स्पीड होगी, उससे हम डिवाइड कर देंगे तो हमारा Time of rest per hour निकल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा Stoppage जो स्पीड थी वो कितनी थी, 75, ठीक है, और Stoppage के साथ कितनी थी, 60, ठीक, और अपॉन में क्या आ जाएगा, स्पीड विदाउट Stoppage कितना आएगा, 75, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, 75 में से 60 को जब माइनस करेंगे कितना आएगा, 15 अपॉन 75, ठीक, ये क्या आएगा, 1 अपॉन फाइव। 1 अपॉन फाइव क्या होगा, आर होगा। ये 1 अपॉन फाइव आर है, तो 1 अपॉन फाइव आर का मतलब क्या हुआ, 1 अपॉन फाइव में जब मैं 60 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये क्या आ जाएगा, ये 5 12 या 60 है ना, तो ये आ जाएगा 12 मिनट, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा Time of rest per hour होगा वो क्या होगा, 12 मिनट। तो हर घंटे में वो गाड़ी 12 मिनट रुक रही होगी। तो इस ट्रिक के माध्यम से जब भी आपका Stoppage का क्वेश्चन आए आप विद इन सेकेंड्स इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, सिंपल सा है, दोनों की एवरेज स्पीड का डिफरेंस लिया और इसमें पी विदाउट Stoppage वाली स्पीड से भाग दे दिया, ठीक है।
उम्मीद है कि आज की ट्रिक आपको समझ में आई होगी। तो ऐसे ही ट्रिक्स को जानने के लिए जुड़िए आपके अपने channel Online Learning with Experts पर और हमें फॉलो करिए टेलीग्राम पे OLE कम्युनिटी पे।